हेलो स्टूडेंट एंड पेरेंट्स, और आप सभी के लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग और एक बहुत धमाकेदार वीडियो लेकर आया हूं। आपने अगर ये वीडियो नहीं देखी तो बहुत ढेर सारी मिस्टेक करने वाले हैं। मिस्टेक क्या करने वाले हैं वो बता देता हूं। आपने प्रीवियस काउंसलिंग जो राउंड वन हुई है उसमें आपने बहुत सारी मिस्टेक की हुई है, और जैसे कि आपको अभी ये कंफ्यूजन होगा कि Round 2 में Participate करने के लिए क्या मुझे Resignation देना कंपलसरी है? तो नहीं जी, ऐसा नहीं है। दोनों ऑप्शंस हैं आपके पास। आप रिजाइन देकर काउंसलिंग में Round 2 की Participate भी कर सकते हैं, जिसमें आपकी वन थाउजेंड रुपीज डिडक्ट होगी और पूरा पैसा आपको वापस कर दिया जाएगा और आपके पास जो सीट है वो सीट कैंसिल हो जाएगी और आपकी Round 2 के लिए सिक्योरिटी अमाउंट सेफ रहेगी और आप Round 2 में फिर से फ्रेश चॉइस फिलिंग करेंगे और आप काउंसलिंग में मूव ऑन करेंगे। Resignation आप Round 2 की चॉइस फिलिंग के दो दिन पहले तक दे सकते हैं। It's mean कि अड़तालीस आवर्स के पहले तक आपको Resignation अलॉटेड इंस्टीट्यूट के प्रिंसिपल को सबमिट करना होता है। तो then तब जाकर आपका रिजाइन होगा और फिर आपका काउंसलिंग में एक eligibility बन पाएगी अगर वो आपका पोर्टल में सबमिट कर देते हैं। तो कौन से पोर्टल में सबमिट कर देते हैं? कॉलेज लॉगिन पोर्टल पर सबमिट कर देते हैं अगर प्रिंसिपल सर। तो बहुत सारे कॉलेजेस क्या करते हैं, रिजाइन नहीं देते हैं बच्चों को, Resignation एक्सेप्ट ही नहीं करते, उनको मना कर देते हैं या टाल मटोल करते हैं। बहुत जगह तो प्रिंसिपल ही छुट्टी पे चले आते हैं। तो इस तरह की ढेरों समस्याएं हैं। अगर आप भी किसी एक ऐसी समस्या से जूझ रहे हो, कॉलेज पसंद नहीं है, कॉलेज अलॉट हो गया है, फीस सबमिट कर दी है, कॉलेज रिफंड नहीं कर रहा है, तो आप हमारी टीम को रीच आउट कर सकते हैं। तो वहाँ से कैसे बच के निकलना है हम आपको हेल्प करेंगे। पहला तो ये कि Resignation अगर आपको अलॉटेड इंस्टीट्यूट चाहिए ही नहीं, जड़ से नहीं चाहिए, तो आप उसको रिजाइन देके Round 2 की काउंसलिंग में Participate करोगे और फ्रेश चॉइस फिलिंग करोगे। चार से पांच कॉलेज डालना ताकि आपको अलॉटमेंट मिल जाए। एक तरीका यह कि जो आपको अलॉटेड इंस्टीट्यूट मिला हुआ है वो बना रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है। हम Round 2 में चॉइस फिलिंग करेंगे, नया कॉलेज अलॉट होगा, हम पुराने कॉलेज से डॉक्यूमेंट्स लेंगे, फीस लेंगे, फिर नया कॉलेज में अलॉटेड इंस्टीट्यूट पर डायरेक्टली रिपोर्ट करेंगे। तो ये दोनों चीज़ों में बड़ा कन्फ्यूज़न है। चॉइस फिलिंग एटलीस्ट फाइव रखना, because seats बहुत कम वैकेंट हैं, स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा हैं इस बार, और नए कॉलेजेस भी Round 2 की काउंसलिंग में Participate करने को मिलेंगे, मतलब देखने को मिलेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इस बार मिस्टेक की हुई है। मिस्टेक ये कि नोडल सेंटर रिपोर्ट किया, फिर कॉलेज पहले देखने नहीं गए, बाद में देखने गए तो अच्छा नहीं था कॉलेज, तो हमारी सिक्योरिटी अमाउंट फॉरफिट हो चुकी है और हम दोबारा से पचास हज़ार रुपये पे करेंगे, फिर हम काउंसलिंग में Participate करेंगे। एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कहीं ऐसा ना हो आप ओवर कॉन्फिडेंस में एक ही कॉलेज को फिल करें और वो कॉलेज काफ़ी डिमांडिंग निकल जाएगा, तो उसकी भी कट ऑफ हाई चली आती है। इस बार की काउंसलिंग में जो मेरा एक एनालिसिस था, बच्चे बहुत सारे थे, बच्चों ने सिलेक्शंस उतने बेहतर तरीके से नहीं किए, हम लोगों ने गाइड किया हुआ था। इस बार भी हम Round 2 की चॉइस फिलिंग देंगे। जो भी बच्चे खासकर अदर स्टेट से और वो कैटेगरी से क्वालिफाई है, इट्स मीन कि वो ओबीसी है, एससी है, एसटी हैं और वो प्राइवेट बीएमएस कॉलेज अप्रोच कर रहे हैं। पॉइंट नंबर थर्ड है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है कि बहुत सारे कॉलेजेस ऐसे होंगे जो आपकी चॉइस फिलिंग पर नहीं आ रहे होंगे। उसका रीजन है क्योंकि ऑल इंडिया कोटे की सीट उस इंस्टीट्यूट में फुल हो चुकी है और आपकी, अ, जो क्वालिफाइंग कैटेगरी है वो जनरल से है, तो आपके पास में वही ऑप्शंस ओपन होंगे जहां पर ऑल इंडिया कोटे की सीट्स वैकेंट होगी। इसलिए मल्टीपल कॉलेज ऑप्शंस रखें, अपडेटेड रहें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। अगर आपको मेरी वीडियोस से यार हेल्प मिलती है तो ज़रूर कमेंट करके, अ, मुझे बताना, और कुछ डाउट क्वेरीज है तो वो भी ज़रूर कमेंट किया करें। एक इंपॉर्टेंट चीज़, मंगलायतन यूनिवर्सिटी अलीगढ़ की परमिशन आ चुकी है, एनसीएसएम ने उनको अप्रूवल दे दिया है। Round 2 की काउंसलिंग में वो आपको देखने को मिलेंगे, तो आप उसको भी ऑप्ट कर सकते हैं। वीडियो आज के यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।